नमस्ते दोस्तों, इस वीडियो में आप देखेंगे बहुत ही सुंदर सी और बहुत ही यूनिक सी नेक के डिज़ाइन का ट्यूटोरियल। इसके लिए हम नेक के विड्थ चार इंच और नेक लेंथ भी चार इंच पर मार्क करेंगे और बॉक्स बना के यहाँ पर हमें ये बॉट नेक का शेप देना है। फिर इस नेक लाइन के आगे आगे 1.25 इंच का मार्क करना है। ये हमें पूरा इक्वल चाहिए, इसलिए हम यहाँ से मेज़र करके ही ये मार्क करेंगे क्योंकि ये कुर्ती की राइट साइड में आएगा। और फिर इस नेकलाइन को हम कट कर देंगे। कट करने के बाद इसे हमें फैब्रिक पे पेस्ट करना है। यहाँ हमने फैब्रिक पे पेस्ट कर दिया है और पट्टी को इस तरह से फोल्ड करके इसके ऊपर ये मार्क देना है। जो हमारे कैनवास की आउटर की लाइन है वो हमें फैब्रिक पे यहाँ पर आनी चाहिए, इसके लिए ये मार्क देना है हमें। और फिर देखिए इस तरह से ये आउटर की लाइन हमारी आ गई है। यहाँ पर ये लूप्स आएंगे और डोरी की ये लूप्स हमने कट किए हैं, लगभग ढाई इंच जितना है। और इस तरह से यहाँ पर हम प्लेस करेंगे और सिलाई लेंगे। ये जो सिलाई है ये जो हमने अभी मार्क किया है उसी के ऊपर ऊपर हमारी ये सिलाई आनी चाहिए। हल्का सा गैप देते हुए हम ये सारे लूप्स यहाँ पर अटैच करेंगे। ये लूप्स के बीच में जो गैप है लगभग हमारे दो मोती आए इतना गैप हमने रखा है, यानी कि इसकी लंबाई इस तरह से रखी है कि यहाँ पर एक छोटा एक बड़ा यहाँ पर मोती आ सके, कोई भी बीट्स आ, आ सके। इस तरह से हमारे ये सारे लूप्स यहाँ पर अटैच हो गए हैं। देखिए सिलाई भी हमारी कैनवास के ऊपर ही आई है। अभी हम इसे सेंटराइज करके एक नोच देंगे और फिर कुर्ती की रॉन्ग साइड में इसे प्लेस करना है, क्योंकि हमारा राइट साइड में आएगा तो हम कुर्ती की रॉन्ग साइड में प्लेस करेंगे और जो नेकलाइन है उसके पास पास में हम ये सिलाई लेंगे। ये सिलाई होने के बाद एक्स्ट्रा कपड़ा हम कट कर देंगे और फिर यहाँ पर कुछ कट देंगे। कट देने के बाद इस पट्टी को हम राइट साइड में टर्न करेंगे। इस तरह से इसे टर्न करना है राइट साइड में और इसके ऊपर हम एक टॉप की स्टिच देंगे।
टॉप की ये स्टिच हो जाने के बाद अभी ये जो हिस्सा है इसे हम इस तरह से फोल्ड करेंगे तो ये जो मार्जिन वगैरह है वो अंदर चला जाएगा और इसके ऊपर हम सिलाई लेंगे और इस तरह से ये सिर्फ हमारे लूप्स यहाँ पर बाहर आएंगे, बाकी जो भी अनफिनिश्ड हिस्सा है वो अंदर की ओर यहाँ पर दब जाएगा। तो ये बहुत ही फिनिशिंग के साथ में यहाँ पर अटैच हो जाएगा। देखिए ये अटैच हो गया है यहाँ। अभी हमें यहाँ ये बीड्स अटैच करने हैं। हमने दो साइज़ के लिए हैं, एक थोड़ी बड़ी साइज़ का है और एक उससे कम साइज़ का है। तो पहले हम छोटी साइज़ का ले रहे हैं, फिर बड़ी साइज़ का। और यहाँ पर इस डोरी के बीच में से सुई को डालकर हम रॉन्ग साइड में जाएंगे। इस तरह से करेंगे तो ये मोती हमारे यहाँ पर अंदर लॉक हो जाएंगे और ये जो डोरी है वो भी यहाँ पर लॉक हो जाएगी। ऐसे करके हम आगे से आगे ये सारे बीड्स अटैच करेंगे। एक छोटा है और एक बड़ा, इस तरह से बड़ा आउटर साइड में है और छोटा अंदर वाली साइड में लिया है हमने। और इस तरह से पूरी नेकलाइन पे हमें ये बीड्स अटैच करने हैं। और देखिए हमारे सारे बीड्स यहाँ पर अटैच हो गए हैं और बहुत ही सुंदर सी हमारी ये नेक की डिज़ाइन बन के रेडी है। बहुत आसान है और बहुत ही फिनिशिंग के साथ में रहेगी ये डिज़ाइन। आप कोई अलग-अलग कलर कॉम्बिनेशन भी यूज़ कर सकते हैं इसमें।
अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो लाइक ज़रूर कीजिए, कोई सवाल है तो कमेंट कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए आगे और नए नए वीडियोस के लिए। Thank you so much for watching. Bye bye.